नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल हेल्थ भारत में दोस्तों आज की वीडियों में हम आपको बतायेंगे कि गर्ब में पल रहे शिशु का वजन कितना होना चाहिए और गर्ब में पल रहे शिशु के वजन को कैसे बढ़ाएं तो आईए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों कई बार जब नवजात शिशू का जन्म होता है तो उसका वजन समानने से बहुत कम होता है इससे उसके विकास में कई सारी विक्ते आती है इसलिए गर्ब में पल रहे शिशू के वजन संतुलित होना चाहिए इसलिए कहा गया है प्रेगनेंट महिलाओं को अपने डाइट और एक्सरसाइज का खास ख्याल रखना चाहिए क्योंकि इसी वज़े से गर्ब में पल रहे शिशू का वजन संतुलित रहेगा दोस्तों हर मा चाहती है कि गर्ब में पल रहे उसका बच्चा स्वस्त रहे प्रेगनेंसी के तीसरे महिने में अपना पहला अल्ट्रासाउंट करवाती हैं और इसी समय उनके गर्ब में पल रहे शिशू का वजन का पता चलता है और इसी अल्ट्रा सांट के द्वारा उन्हें यह भी पता चलता है कि उनका डिलीवरी डेट कब होगा गर्ब में पर रहे शिवू के विकास के लिए मा को अपनी डाइट का खास ख्याल रखना चाहिए उन्हें अपनी डाइट में ताजे फल सबजियां साबुत अना और किश्मिश का प्रियोग करना चाहिए लेकिन यह ध्यान रहे कि इसका सेवन सिमित मात्रा में ही होना चाहिए नहीं तो लाग के बदले हानी हो जाएगा गर्ब में पल रहे शिशू के सही विकास के लिए प्री नेटल विटामिन लेना चाहिए यह विटामिन बच्चे क की वजन बढ़ाने में भी मदददार साबित होते हैं मां को प्रयाप्त मातरां में पानी बीना चाहिए क्योंकि गर्भवस्था के दौरान पानी की कमी के कारण कई सारी स्वास्ते संबंदी समस्यां आ सकती हैं गर्भ में पल रहे शिशू के वजन बढ़ाने के लिए मां को नीन लेनी चाहिए क्योंकि गर्भवती महिला के लिए भरपूर आराम करना बहुत जरूरी है अधिक महनत या आनवाशक तानाओ बच्चे की बुद्धी और विकास को प्रभावित कर सकता है मां को कम से कम आठ घंटे नीन लेनी चाहिए उम्मीद है दोस्तों ये वीडिय तो आपको पसंद आई है तो हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स ताकि सबसे पहले नौटिफिकेशन आपको मेरे और आप हमारी वीडियो को सबसे पहले देख पाएं तो फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक केर बाए बाए